Bihar Vidhan Sabha में अध्यक्ष पद के लिए सत्ता पक्ष के साथ साथ विपक्ष ने भी अपना उम्मीदवार उतार दिया है। NDA की ओर से जहां विजय कुमार सिन्हा ने नामांकन किया तो वहीं Mahagathbandhan ने चुनौती के रूप में अवध बिहारी चौधरी से नामांकन कराया है। विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए पक्ष और विपक्ष के आमने सामने आने से पहली बार परंपरा तोड़ दी गई और इसे दिलचस्प बना दिया गया। इस बार सत्ता पक्ष की तरफ से नहीं, बल्कि विपक्ष की ओर से विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए दावेदारी की गई है। आखिर विधानसभा स्पीकर कौन होगा, इसकी तस्वीर कल साफ हो जाएगी। आज दोनों ओर से नामांकन करने के बाद विधानसभा अध्यक्ष पद की कुर्सी पर बैठने के लिए इसे दिलचस्प बना दिया गया है। हालांकि आंकड़ों की बात की जाए तो NDA के प्रत्याशी विजय कुमार सिन्हा की जीत पक्की मानी जा रही है। फिलहाल तेजस्वी यादव ने जो विधानसभा में अध्यक्ष बनाने को लेकर बयान दिए हैं, उससे फिलहाल तो उनके हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। लेकिन ये भी जानने वाली बात होगी कि आखिर वो कौन से चेहरे हैं जो तेजस्वी के बयानों को ताकत दे रहे हैं। हालांकि तस्वीर कल पूरी तरह से सदन में साफ हो जाएगी कि तेजस्वी के दावों का ठोस आधार क्या है।